हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 36 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। सिंपल और इजी नेक डिज़ाइन है ये। सबसे पहले अस्तर के कपड़े को हमने इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके फैब्रिक को सीधा कर लेंगे इस तरीके से। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग डीप नेक का मेजरमेंट लीजिएगा। मैं यहाँ पर टोटल लंबाई रख रही हूँ साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। ऊपर की तरफ एक लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरीके से। शोल्डर का मेजरमेंट लेंगे साढ़े पाँच इंच। छत्तीस साइज़ का बैक पार्ट मैं यहाँ पर कटिंग कर रही हूँ डीप नेक पर। शोल्डर रखे हैं साढ़े पाँच इंच, आर्म होल लिए हैं पौना छः इंच। इस तरीके से मार्किंग यहाँ पर कर लेंगे। अब हमने चेस्ट का चौथा भाग लेना है नौ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। मार्जिन आप चाहें तो दो इंच भी रख सकते हैं। चेस्ट की लाइन यहाँ पर बना लेंगे। हाफ इंच बाहर की तरफ करते हुए मार्किंग करेंगे और बाहर वाली लाइन से ही आर्म होल की गोलाई करेंगे। कमर का मेजरमेंट लेंगे। कमर है तीस इंच, उसका चौथा भाग लेंगे साढ़े सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। मार्किंग मैंने यहाँ पर पूरा कर लिया है। अब हमने करना है इसका कटिंग। बैक पार्ट को मैंने इस तरीके से यहाँ पर कट कर लिया है। अब हमें गले का मेजरमेंट लेना है। गले की विड्थ रख रही हूँ मैं यहाँ पर ढाई इंच की। अगर आप छोटे साइज़ का बना रहे हैं तो दो सवा दो इंच ही लीजिएगा। गले की टोटल लंबाई रखी है ग्यारह इंच और नीचे से नेक विड्थ लिया है मैंने तीन इंच। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। इसके ऊपर भी एक डिज़ाइन बनेगा, इसलिए मैंने इसकी लंबाई ज़्यादा रखी है। यहाँ पर मैं मटका गला ड्रॉ कर रही हूँ। हल्के हाथों से पॉट शेप बना लेंगे इस तरीके से। गले का शेप देने के बाद हमने इसे कट कर लेना है। ऊपर की तरफ जो डिज़ाइन बनेगा उसका उसका जो शेप है वो हमने इस तरीके से यहाँ पर बना लेना है और अब इसे कटिंग कर लेना है। गले की कटिंग मैंने यहाँ पर कर ली है। इसके ऊपर वाला जो डिज़ाइन है इसे भी हमने कट कर लेना है। अब मैं ले, ले रही हूँ यहाँ पर पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग लेंगे, इसे डबल फोल्ड करते हुए नीचे की तरफ रख लेंगे और यहाँ पर गले की एज it is marking कर लेंगे। गले की एज it is marking मैंने यहाँ पर कर ली है। बाहर की तरफ से एक इंच बढ़ाते हुए हमने इसे कटिंग कर लेना है। गले की कटिंग मैंने यहाँ पर कर ली है और ये जो ऊपर वाला डिज़ाइन है इसे भी हमने पेपर पेस्टिंग पर ड्रॉ कर लेना है। ऊपर की तरफ से एज it is draw करेंगे और नीचे से इसे वन इंच बढ़ा लेंगे।
पेपर पेस्टिंग पे मैंने इसे कटिंग कर लिया है और इसे भी अस्तर के एक्स्ट्रा कपड़े के ऊपर रखकर हमें अटैच कर लेना है। मेन कपड़े पर मैंने इसे रखकर कट कर लिया है और जो पेपर पेस्टिंग हमने कटिंग किया है इसे अस्तर के कपड़े के ऊपर रखकर अटैच कर लेंगे। दोनों तरफ से बराबर करते हुए पिन के साथ इसे अटैच करना है। इसके बाद सिलाई लगानी है, तो एक कॉर्नर की सिलाई लगाकर इसे अटैच कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, मैंने यहाँ पर एक तरफ से सिलाई लगा दी है। अब दूसरी तरफ से भी सिलाई लगानी है। दूसरी तरफ से भी मैंने सिलाई लगा दी है। अब हमने यहाँ पर इसे कट कर लेना है। तो कपड़े के साथ साथ पेपर पेस्टिंग जो एक्स्ट्रा है बीच का, इसे हमने कट करके निकाल देना है। अब मैंने लिया है मेन कपड़ा। मेन कपड़े को नीचे सीधा करके रखेंगे ऊपर की तरफ से और अस्तर के कपड़े को इस तरीके से इसके ऊपर जमा लेंगे। दोनों तरफ से बराबर करते हुए पिन के साथ अटैच कर लेंगे। अच्छे से पिन मैंने यहाँ पर लगा दिया है। इसके बाद हमने एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा देनी है पूरे नेक पर। सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। बीच का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हमने कट करके निकाल देना है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर रही हूँ। कपड़े को कट कर लेने के बाद छोटे छोटे कट यहाँ पर लगा लेंगे। तो फैब्रिक पे पूरे नेक पे हमने कट लगा लेने हैं, जिससे कि कपड़ा अच्छे से फोल्ड हो जाता है। अब एक सिलाई में अस्तर के कपड़े को इस तरफ करते हुए लगा रही हूँ। नीचे से मार्जिन को भी मैंने अस्तर वाली तरफ ही रखा हुआ है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है। इसके बाद इस कपड़े को अंदर की तरफ करेंगे फोल्ड। अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए कपड़े को ऊपर से फिनिशिंग से एक सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। अब एक सिलाई हमने बाहर की तरफ से भी लगा लेनी है। कपड़े को हाथ से फिनिशिंग देते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। सिलाई मैंने यहाँ पर बाहर की तरफ से भी लगा दिया है। अब हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है और अस्तर के बराबर से इसे कर लेना है। जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे कटिंग कर दिया है मैंने। कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को कट करेंगे और इसके बाद देखिए अब हमें डिज़ाइन तैयार करना है इसका। तो ये फैब्रिक का पीस है, यहाँ पर हम प्लेट्स बनाएंगे इस, इस कपड़े के ऊपर। ऊपर के डिज़ाइन के लिए जो पेपर पेस्टिंग कट किया था इसे अस्तर के ऊपर हमने अटैच करना है। तो इस तरीके से मैंने इसे अटैच कर लिया है। एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके निकाल देंगे पेपर पेस्टिंग का।
अब इसे अटैच करने के लिए कपड़ा लेंगे। कपड़े को हमने यहाँ पर सेंटर से सिलाई लगानी है। ऊपर की तरफ इसमें प्लेट्स डालेंगे। बिल्कुल कपड़े के सेंटर से लेंगे। इस कपड़े की जो लेंथ है वो डबल होनी चाहिए और चौड़ाई जो है, जो हमने पैटर्न कटिंग किया है, इसके बराबर से होनी चाहिए। एक सेंटर में सिलाई लगाकर हमने प्लेट्स डालनी है। प्लेट्स बनाने के बाद इस पैटर्न को रखकर चेक करना है कि प्लेट्स बराबर से आ रही हैं या नहीं। इसके बाद हमने दोनों तरफ प्लेट्स को जमाते हुए सिलाई लगा देनी है। तो इतना बड़ा पैटर्न हम यहाँ पर तैयार करेंगे जिससे कि अच्छे से कवर हो जाए। अब इसे बिल्कुल बीच में रखेंगे। जो सेंटर वाली हमने सिलाई लगाई है उसके ऊपर रखना है सेंटर से, और यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगाएंगे। बिल्कुल फिनिशिंग के साथ यहाँ पर सिलाई लगानी है। और एक्स्ट्रा कपड़े के पार्ट को कट करके निकाल देंगे। छोटे-छोटे कट यहाँ पर लगा लेंगे। अब इस पैटर्न को पलट के सीधा कर लेंगे और कपड़े को अच्छे से बाहर की तरफ निकाल देंगे। हाथों से कपड़े से कपड़े को अच्छे से बाहर की तरफ निकाल देना है, फिनिशिंग दे देनी है और इसके बाद बाहर की तरफ से सिलाई लगा देनी है। कपड़ा मैंने निकाल लिया है। इसके बाद बाहर की तरफ से सिलाई लगा देंगे और जितना भी एक्स्ट्रा कपड़े का पार्ट है इसे कट करके फिनिशिंग कर लेंगे। पैटर्न रेडी हो गया है। अब इसे ब्लाउज़ पर अटैच कर लेंगे। इसकी जो बीच की सिलाई है ये हमने निकाल देनी है। ब्लाउज़ का करेंगे सेंटर मार्किंग। यहाँ पर देखिए सेंटर मार्क इस तरीके से कर लेंगे और पैटर्न का भी सेंटर मार्क कर लेंगे। अच्छे से दोनों को मिलाते हुए सेंटर मार्क से सेंटर मार्किंग मिलाते हुए दोनों तरफ से पिन लगाकर इसे अटैच कर देंगे। जितना आपको ऊपर रखना है उतना रखेंगे, बाकी पैटर्न को नीचे कर देंगे और बराबर से रखते हुए यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे अटैच कर देंगे। पैटर्न को मैंने अटैच कर लिया है। अब इसे सेंटर से कपड़े को फोल्ड करेंगे। चार इंच की लंबाई में प्लेट्स लगा देंगे। दोनों ही तरफ इसी तरीके से हमने प्लेट्स लगा लेनी है और नीचे की तरफ कमर पट्टी को अटैच कर लेना है। कमर पट्टी कट कर रही हूँ मैं इस तरीके से। यहाँ पर लगाने से पहले कमर की पट्टी को एक बार हमने फोल्ड कर लेना है और नीचे की तरफ इसे अटैच कर देना है। नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए कमर पट्टी को अटैच करेंगे। फिर हमने एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है। अब हमने कमर पट्टी को कर लेना है अंदर की तरफ फोल्ड।
ये देखिए, मैंने यहाँ पर कमर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है। अब मैंने फ्रिल बनाने के लिए एक पट्टी ली है जिसकी की विड्थ है तीन इंच की। तीन इंच इस कपड़े की चौड़ाई है और लंबाई में आपको ये अच्छा बढ़ा कर लेना है। कम से कम आप तीन मीटर की पट्टी लीजिएगा, क्योंकि फोल्ड कर यहाँ पर फ्रिल बनाने के बाद ये पट्टी बहुत ही छोटी रह जाती है। पूरी पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए हमने सीधी सीधी एक सिलाई लगाकर इसे तैयार कर लेना है। इस पट्टी को मैंने सिलाई लगाकर तैयार कर लिया है। अब मैं बना रही हूँ इसकी फ्रिल। फ्रिल हमें एक जैसी यहाँ पर तैयार करनी है। इस तरीके से पूरी पट्टी को फ्रिल बना लेंगे। एक जैसी फ्रिल हम यहाँ पर बनाएंगे पूरी पट्टी की। फ्रिल बनाकर मैंने ये ये देखिए इसे रेडी कर लिया है और जो भी एक्स्ट्रा कपड़े का पार्ट निकल रहा है इसे कट करके निकाल के फिनिशिंग करेंगे। उसके बाद ही ब्लाउज़ पर अटैच करेंगे। एक्स्ट्रा जो भी धागे रहते हैं वो लगाने से पहले ही आप निकाल दें कट करके। इसके बाद ब्लाउज़ का जो नेक है वहाँ पर हमने इसे अटैच कर देना है फिनिशिंग के साथ। ये देखिए मैंने इसे अटैच कर दिया है। ऊपर से शोल्डर पे से इसे अटैच करके सिलाई लगाकर एक्स्ट्रा फ्रिल को कट करके निकाल देंगे। इसके बाद मैं इसका इसके ऊपर लगा रही हूँ लेस। लेस को इस तरीके से लगाएंगे कि फ्रिल का जो भी धागे हैं, जो भी मार्जिन है वो अंदर की तरफ चला जाए और धागे बिल्कुल भी ना दिखे। इस तरीके से लेस हमने यहाँ पर अटैच कर देनी है। लेस लगाने के बाद इस पर डबल सिलाई लगा लेंगे। कॉर्नर की एक सिलाई और लगाएंगे। सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पर लटकन बना रही हूँ। रोज़ वाली लटकन मैं बना रही हूँ। इसके लिए चौकोर कपड़ा लिया है। इसे ट्रायंगल में फोल्ड करते हुए इस तरीके से पक्का कर लेंगे। दूसरा वाला लटकन भी इसी तरीके से तैयार करेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर दोनों लटकन बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब डोरी को बीच में से कट कर लेंगे और यहाँ पर अटैच कर देंगे। तो ऊपर से डेढ़ से दो इंच का गैप छोड़ते हुए आप डोरी को अटैच कर सकते हैं। अच्छे से रखते हुए पका कर लें।
अब देखिए सेंटर में जो हमने प्लेट्स बनाई है वहाँ पर हमने मोतियों को अटैच करना है। तो प्लेट्स को मैं नीचे इस तरीके से फोल्ड करूँगी और यहाँ पर आप अपनी पसंद से छोटा या बड़ा मोती अटैच कर सकते हैं। ये देखिए फ्रिल को हम इस तरीके से पकड़ेंगे और नीचे की तरफ इसे पलट लेंगे तो इससे इसका जो लुक है वो अच्छा दिखेगा, डिज़ाइन यहाँ पर बनेगा। इस तरीके से एक एक करके सभी मोतियों को हमने इस तरीके से अटैच कर लेना है। तो पूरा इसे हम ऊपर तक कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए डिज़ाइन बनके मेरा पूरा हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको आज का मेरा डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।